आज जब मैं पश्चिम शरीरा होते हुए गोराजू पहुँचा तो मैंने देखा कि वहाँ से सिर्फ चार किलोमीटर दूर प्रभासगिरी पर्वत, जिसको हम pabhosa पहाड़ के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि पहाड़ हम लोग को इतना आकर्षित करते हैं, तो हम चल देते हैं pabhosa पहाड़ की तरफ। वहाँ पहुँचते ही हमने देखा कि वहाँ पे दो पहाड़ हैं, तो हम सबसे पहले एक पहाड़ में सीढ़ियों के माध्यम से ऊपर पहुँचते हैं। वहाँ पहुँचते ही हमने देखा कि ऊपर मंदिर और ऊपर से यमुना नदी का किनारा और एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ को देखने का नज़ारा जो था अत्यंत खूबसूरत था। यहाँ मंदिर के पास कुछ बैठे स्थानीय लोगों से पता चला कि यहाँ पे 14 January यानी मकर संक्रांति खिचड़ी वाले दिन यहाँ पे बहुत भव्य mela लगता है, जहाँ पे लोग बहुत दूर दूर से यमुना नदी में स्नान करने के बाद यहाँ खिचड़ी दान करने आते हैं। मैं तो इस बार मेले में आ रहा हूँ, क्योंकि इतना खूबसूरत पहाड़ हमारे कौशाम्बी में है, तो फिर ठंड के दिन में दूर क्यों जाएं। आइए सब लोग मिल के mela देखते हैं इस बार pabhosa के पहाड़ का।